Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education के chapter wise very important MCQs का प्रैक्टिस करा रही हूं, जिसमें से यह शारीरिक शिक्षा के इतिहास से रिलेटेड चौथा पार्ट है। और आज के पार्ट में यूनान और रोम के इतिहास से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। यूनान के इतिहास को जैसे कि चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, होमर काल, स्पार्टा काल, पूर्व एथेंस काल, उत्तर एथेंस काल एंड रोम काल में पूर्व रोम काल और उत्तर रोम काल से रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ पे रहेंगे। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और इस वीडियो के बाहर इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन नहीं आ सकता। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, चाहे वो TGT, PGT, KVS, NVS, CLT, Rajasthan PTI, DSSB, Haryana, कोई भी स्टेट हो, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज्यादा videos previous year MCQ questions के बताए गए हैं, वीडियो बनाए गए हैं, जिसका प्रैक्टिस करना आप न भूलिएगा। दोस्तों, सभी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है कि वह कौन सा देश है जिसने शारीरिक शिक्षा तथा शिक्षा पर सर्वप्रथम निर्देशन किया? तो वह कौन सा देश है दोस्तों, पूरे विश्व में छाया हुआ है, उसी की चर्चा ग्रीस यानी कि यूनान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरस्तु तथा प्लेटो किस देश से संबंध रखते हैं? तो वह ग्रीस यानी यूनान से ही संबंध रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलियड तथा ओडिसी कविताएं किसने लिखी थी? तो किसने लिखी है दोस्तों? इसको लिखा है होमर ने। ठीक है, इन्हीं के नाम पर होमर काल पड़ा था। ठीक है, यूनान के काल को चार भागों में डिवाइड किया गया है, होमर काल, स्पार्टा काल, पूर्व एथेंस काल, उत्तर एथेंस काल। इसमें होमर काल में महान नेत्रहीन कवि होमर हुए थे, जो दो महाकाव्य की रचना किया था, इलियड तथा ओडिसी। ठीक है, तो इलियड तथा ओडिसी कविता किसने लिखी है? तो होमर ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तानाशाह शासन ग्रीस के किस काल में था? तो दोस्तों तानाशाह शासन जो है वो ग्रीस के स्पार्टा काल में था। जैसे कि दोस्तों स्पार्टा काल में क्या होता था, थोड़ा सा मैं स्पार्टा काल के बारे में एक मिनट में सब कुछ बता देती हूँ। जैसे कि दोस्तों स्पार्टा काल को क्लासिकल एज भी बोला जाता था, नगर और राज्यों का उदय हुआ इस समय, और स्पार्टा काल के मुख्य लक्ष्य था कि अच्छा सैनिक, अच्छा फौज तैयार करना, और यहाँ की जो क्रमबद्ध शिक्षा प्रणाली होती थी उसको एगाग्र कहा जाता था, और यहाँ की क्रमबद्ध शिक्षा प्रणाली के कर्ता धर्ता को पैडोनोमस कहा जाता था।
और यहाँ स्पार्टा के खेल के मैदान को प्लेटेनिस्टॉस बोला जाता था, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे क्या होता था कि यहाँ पे जो बच्चे होते थे वो जीरो से सात वर्ष तक माता के संरक्षण में रहते थे, सात से बारह वर्ष बैरिक में अनुशासन सीखते थे, बारह से बीस वर्ष तक उनको कठोर सैनिक प्रशिक्षण दिया जाता था और बीस से तीस वर्ष तक वर्ष तक उन्हें अस्त्र शस्त्र चलाना सिखाया जाता था और तीस के बाद उनको शादी करने की अनुमति होती थी और साठ वर्ष तक वह देश की सेवा करता था। और यहाँ पे जिम्नास्टिक नृत्य को विवासिस नृत्य बोला जाता था और धार्मिक नृत्य को हारेमस और कैस आर्टिस्ट बोला जाता था। सैनिक नृत्य को पापिहिक नृत्य बोला जाता था। यवन वंशजों को नगर सैनिक बोला जाता था। और इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पे अस्वस्थ, अपंग और दुर्बल बच्चों को टाइगेट्स पर्वत से फेंकवा दिया जाता था। और दोस्तों यहाँ की, यहाँ पे राज्य की सहायता के लिए दो सभाएं हुआ करती थी, ब्यूल और एगोटा। ब्यूल सामंतों की सभा और एगोटा स्वतंत्र नागरिकों की सभा हुआ करता था। यहाँ पे शिक्षा का उद्देश्य मैन ऑफ एक्शन था। कुश्ती ज्यादा प्रचलित था। स्त्रियों की शिक्षा पुरुषों की शिक्षा के समान थी और 20 वर्ष की आयु तक स्त्रियां खुलेआम शारीरिक प्रक्रिया का प्रदर्शन करती थी। और यहाँ पे नायक पूजा की प्रथा अत्यंत प्रबल रूप से प्रचलित थी और सिकंदर महान के सैन्य दल में अधिकांशतः जो सैनिक थे वो स्पार्टा के ही युवा सैनिक थे। तो दोस्तों अब इसके आधार पर आप सभी क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हैं। जैसा कि दोस्तों शारीरिक शिक्षा के इतिहास के अंतर्गत होमर काल, स्पार्टा काल, पूर्व एथेंस काल, उत्तर एथेंस काल, यूनान के इन चारों पार्टों को मैंने इसका वीडियो बना दिया है, उसको आप शारीरिक शिक्षा के इतिहास वाले Playlist में जाकर के देख सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस काल में नागरिकों को शहर का सैनिक कहा जाता था? ठीक है, तो यहाँ यवन वंशजों को नागरिकों को क्या बोला जाता था? नगर सैनिक यानी शहर का सैनिक। तो किस काल में बोला जाता था? स्पार्टा काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पार्टा काल में शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या था दोस्तों? मैन ऑफ एक्शन। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है स्पार्टा काल में कमजोर बच्चों को किस पहाड़ी से फेंका जाता था? तो किस पहाड़ी से? अभी मैं तुरंत कहानी के माध्यम से बताया है, माउंट टाइगेट्स पर्वत से जो कमजोर बच्चे हुए थे होते थे, ठीक है, अस्वस्थ होते थे, अपंग होते थे और दुर्बल होते थे, उन बच्चों को माउंट टाइगेट्स पर्वत से फेंकवा दिया जाता था, ठीक है, स्पार्टा काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पार्टा के शिक्षा पद्धति को क्या बोला जाता था? अभी तुरंत बताई हूँ, एगाग बोला जाता था। ठीक है, स्पार्टा की शिक्षा पद्धति को एगाग बोला जाता था। ठीक, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्पार्टा काल में सैनिकों की टुकड़ी को क्या कहा जाता था? दोस्तों स्पार्टा काल में सैनिकों की जो टुकड़ी होती थी उसको इरेन बोला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्पार्टा काल में जिम्नास्टिक नृत्य को क्या कहा जाता था? तो वहां पे स्पार्टा में जो जिम्नास्टिक नृत्य हुआ करता था उसको विवासिस नृत्य बोला जाता था।
नेक्स्ट है कि स्पार्टा काल में जो एगाग शिक्षा पद्धति था उसमें पर्यवेक्षक का कार्य यानी कर्ता धर्ता जो होता था उसको क्या कहा जाता था दोस्तों? तो पैडोनोमस कहा जाता था। ठीक है, पैडोनोमस कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि पूर्व एथेंस काल में खेलकूद व कुश्ती के विद्यालय को क्या कहा जाता था? दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पे खेलकूद व कुश्ती के विद्यालय को पूर्व एथेंस काल में पेरेस्ट्रा कहा जाता था। जैसे कि दोस्तों पूर्व एथेंस काल को पूर्व एथेंस काल और उत्तर एथेंस काल दो भागों में इसको बांटा गया है। जो पूर्व एथेंस काल के बारे में मैं एक मिनट में आपको बताती हूँ कि जो पूर्व एथेंस काल था यानी अर्ली एथेंस पीरियड, यहाँ नृत्य की तैयारी के लिए जिम्नास्टिक अभ्यास जो कराया जाता था उसको गेस्टिकुलेशन बोला जाता था। यहाँ पे प्रजातंत्रवादी शासन था। सैनिक शिक्षा के साथ नैतिक शिक्षा पर विशेष बल दिया जाता था। सात वर्ष तक माँ के संरक्षण में बच्चा रहता था। उसके बाद सात वर्ष के पश्चात प्रथम श्रेणी के पाठशाला में शिक्षा ग्रहण करता था। यहाँ पे व्यायामशाला को पैलेस्ट्रा बोला जाता था, जिसमें कुश्ती, मुक्केबाजी और जिम्नास्टिक सिखाई जाती थी। और यहाँ पे जो व्यायामशाला यानी पलेस्ट्रा होता था उसमें जो सा, सारे शिक्षक होता था उसको पेडो ड्राइव बोला जाता था। और यहाँ पे संगीत संबंधी विद्यालय को डिडास्केलियम बोला जाता था। और पूर्व एथेंस काल में जो बाल का प्रयोग करके सारी शिक्षा देने वाले अध्यापक होता था उसको स्फेरिस्टिस बोला जाता था। और पूर्व एथेंस काल में कुश्ती और मुक्केबाजी के मिश्रित खेल को पैनक्रेशन बोला जाता था। और पूर्व एथेंस काल में भाला यानी जवलिंग का प्रयोग करने वाले अध्यापक को एकोनेटिस्टिस बोला जाता था। और पूर्व एथेंस काल में धनुर्विद्या सिखाने वाले अध्यापक को टेक्सटोज बोला जाता था। पूर्व एथेंस काल में अस्त्र शस्त्र चलाने की शिक्षा देने वाले अध्यापक को होलोमैचोज बोला जाता था। और पूर्व एथेंस काल में कीचड़ स्नान यानी मड बाथ काफी प्रचलित था। एंड दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है मड बाथ, बहुत बार पूछा जाता है कीचड़ स्नान कहाँ प्रचलित था, तो पूरे एथेंस काल में। और दोस्तों एथेंस में गरीब लोगों के व्यायाम करने के स्थान को लाइसोसार्गस बोला जाता था। जैसा कि दोस्तों पूर्व एथेंस काल में राष्ट्रीय खेल समारोह का आयोजन किया जाता था, जिन्हें अखिल यवन या पान हेनलिक समारोह कहा जाता था। इसके अंतर्गत ओलंपिक, पीथियन, इस्थीमियन, नीमियन चार गेम हुआ करता था पान हेनलिक खेल में, जिसमें से ओलंपिक सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में अगस्त माह में पांच दिनों तक खेला जाता था और प्रत्येक चार वर्षों के उपरांत ओलंपिक खेला जाता था। और यह ओलंपस पर्वत पर के मैदान पर खेला जाता था और जीएस देवता जिसे आकाश देवता भी कहते हैं उसके श्रद्धांजलि के लिए खेला जाता था। और जो पीथियन था उसका मुख्य आकर्षण रथ और घुड़दौड़ था। यह ओलंपिक आयोजन के तीसरे वर्ष में ओलंपिक आयोजन के बीच तीसरे वर्ष में खेला जाता था। और पीथियन गेम जो होता था वह डेल्फी पर्वत के मैदान पर खेला जाता था। और पीथियन गेम अपोलो सूर्य देवता, अपोलो जिसे सूर्य देवता भी कहा जाता है, उसकी श्रद्धांजलि के लिए खेला जाता था। एंड जो इस्थमियन खेल था वह उसमें प्रमुख खेल नौकायन, सैन्य अभ्यास, संगीत व खेल था। इस्थमियन खेल ओलंपिक के बीच दूसरे वर्ष में खेला जाता था और इस्थमियन खेल कोरिंथ नामक स्थान पर खेला जाता था। और इस्थमियन खेल समुद्र देवता यानी पोसिडियन भी उसे बोला जाता है के श्रद्धांजलि के लिए खेला जाता था। और नीमियन खेल जो है दो वर्षों के अंतराल पर खेला जाता था, आर्गेलिज नामक स्थान पर खेला जाता था, जीएस देवता के सम्मान में खेला जाता था। जैसा कि दोस्तों इसके बारे में डिटेल में बता चुकी हूं मैं शारीरिक शिक्षा के इतिहास वाले वीडियो में, यूनान के इतिहास वाले वीडियो में। तो दोस्तों इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखते हैं। जैसे कि दोस्तों क्वेश्चन क्या था कि पूर्व एथेंस काल में खेलकूद व कुश्ती के विद्यालय को क्या कहा जाता था? तो पैलेस्ट्रा बोला जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है संगीत के विद्यालय को क्या कहा जाता था पूर्व एथेंस काल में? तो पूर्व एथेंस काल में संगीत के विद्यालय, विद्यालय को डिडॉस्केलियम बोला जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षक को क्या बोला जाता था? पूर्व एथेंस काल में शारीरिक शिक्षक को क्या बोला जाता था? तो पैरोड्राइव बोला जाता था। ठीक है, पैरोट्राइव बोला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्व एथेंस काल में बाल से संबंधित शिक्षक को यानी बाल से जो गेम कराता था उस शिक्षक को क्या कहा जाता था? तो उस शिक्षक को स्फेरिस्टिस बोला जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैवलिन से संबंधित शिक्षक को क्या बोला जाता था पूर्व एथेंस काल में? तो एकोनटिस्टिस बोला जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्व एथेंस काल में पैनहेलेनिक खेल के अंदर कौन-कौन से खेल कार्यक्रम शामिल थे? तो जैसा मैं बता चुकी हूं अभी दोस्तों, पैनहेलेनिक खेल में ओलंपिक, पिथियन, इस्थमियन, निमियन चार खेल शामिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इस्थमियन खेल कहाँ पर और किसके समक्ष होते थे? जैसा कि दोस्तों ओलंपिक, पिथियन, इस्थमियन, निमियन चार गेम होते थे। जो ओलंपिक होता था वह ओलंपस पर्वत पर जीएस देवता यानी आकाश देवता की श्रद्धांजलि के लिए होता था, और जो पिथियन गेम था वह डेल्फी पर्वत के मैदान पर अपोलो यानी सूर्य देवता की श्रद्धांजलि के लिए होता था। जो इस्थमियन था वह कोरिंथ नामक स्थान पर समुद्र देवता यानी पोसिडियन के सम्मान में होता था, और जो निमियन था वो आर्गलिज नामक स्थान पर जीएस देवता के सम्मान में होता था। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि इस्थमियन खेल कहाँ पर और किसके समक्ष होते थे? तो इस्थमियन खेल जो है दोस्तों वह कोरिंथ नामक स्थान पर समुद्र देवता पोसिडियन के सम्मान में होता था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निमियन खेल कहाँ और किसके समक्ष होता था दोस्तों? तो निमियन खेल जो है आर्गलेज नामक स्थान पर जीएस देवता के सम्मान में होता था। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इस काम काल में यानी कि पूर्व एथेंस काल में जिम्नास्टिक एक्सरसाइज को क्या बोला जाता था? तो यहाँ पे जिम्नास्टिक एक्सरसाइज को गैस्टिकुलेशन बोला जाता था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस काल को शारीरिक शिक्षा तथा खेलों के लिए स्वर्ण काल कहा जाता था? वेरी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों उत्तर एथेंस काल को शारीरिक शिक्षा तथा खेलों का स्वर्ण काल बोला जाता था, उत्तर एथेंस काल को। दोस्तों मैं उत्तर एथेंस काल के बारे में एक मिनट में सब कुछ बताने वाली हूँ, जैसा कि आप इसको सुन करके क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। जैसे कि दोस्तों उत्तर एथेंस काल में व्यक्तिवाद का बोलबाला था, व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास पर अधिक बल दिया जाता था, इसको स्वर्ण काल बोला जाता था और यहाँ पे दर्शन शास्त्रियों का काल बोला जाता था। यहाँ पे अरिस्टोफेनेस तथा जेनोफोन जैसे रूढ़िवादी दार्शनिक हुए थे और क्रांतिक क्रांतिकारी दार्शनिक जैसे कि सुकरात, प्लेटो, अरस्तु यहाँ हुए थे उत्तर एथेंस काल में। और औषधि व्यायाम पर अधिक बल दिया जाता था, दिया जाया गया, जिसमें व्यायाम द्वारा व्यक्ति की शारीरिक स्वच्छता का विश्लेषण किया जा गया। और हिपोक्रेटस, जिसे औषधि विज्ञान यानी चिकित्सा शास्त्र का पिता कहा जाता है, वो इस काल में थे और औषधि विज्ञान पर अधिक बल दिए। ठीक है, तो दोस्तों ये था उत्तर एथेंस काल। जैसे कि क्वेश्चन पर चलते हैं हम कि किस काल को शारीरिक शिक्षा तथा खेलों के लिए स्वर्ण काल कहा जाता है, तो उत्तर एथेंस काल को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस काल में सुकरात, प्लेटो, अरस्तु आदि दार्शनिकों ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया? तो उत्तर एथेंस काल में। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने कहा कि शिक्षा का मुख्य उद्देश्य परंपरागत ज्ञान को न देखते हुए सही ज्ञान को देखा जाए? तो इस बात को कहे हैं सुकरात। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने कहा कि शारीरिक तथा मानसिक विद्या में आपस में संबंध है? तो इस बात को कहे हैं प्लेटो कि शारीरिक और मानसिक विद्या में आपस में संबंध है, इस बात को कहे हैं प्लेटो ने, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, किसको मेडिकल जिम्नास्टिक का पितामह कहा जाता है? तो दोस्तों चिकित्सा के पितामह, मेडिकल जिम्नास्टिक के पितामह किसको कहा जाता है? तो हिप्पोक्रेटस को बोला जाता है। नेक्स्ट है, पूर्व एथेंस काल में खेलों व एथलेटिक समारोह को किस नाम से जाना जाता था? तो जो पूर्व एथेंस काल में खेलों व एथलेटिक समारोह होता था दोस्तों, उसको पैनहेलेनिक गेम के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। पैनहेलेनिक गेम के अंतर्गत ओलंपिक, पिथियन, इस्थमियन, निमियन खेल हुआ करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि पैनहेलेनिक गेम में कौन कौन से गेम समारोह में शामिल किए जाते थे? तो दोस्तों पैनहेलेनिक गेम में कौन कौन शामिल किए जाते हैं? Olympic, Pythian, Isthmian, Nemean. Option number A यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीथियन खेल कहाँ और किसके समक्ष आयोजित होते थे? तो पीथियन खेल किसके समक्ष आयोजित होते थे दोस्तों? अब तक आप समझ गए होंगे। यह डेल्फी पर्वत के मैदान पर होता था और अपोलो यानी कि सूर्य देवता के श्रद्धांजलि के लिए यह देवता की पूजा की जाती थी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपस की रानी किसे कहा जाता था? दोस्तों ओलंपस की रानी हेरा को कहा जाता था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट है आकाश देवता किसे कहा जाता था? तो जीएस देवता को ही आकाश देवता कहा जाता था। नेक्स्ट है समुद्र देवता किसे कहा जाता था दोस्तों? तो समुद्र देवता को पोसिडोन कहा जाता था, पोसिडोन, ठीक है, पोसिडियन भी कहा जाता था समुद्र देवता को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूर्य देव किसे कहा जाता था? दोस्तों सूर्य देवता को अपोलो देवता भी कहा जाता था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी की रानी किसे कहा जाता था? तो डेमीटर को पृथ्वी की रानी कहा जाता था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्रम में लगाइए इनके जन्म के आधार पर बढ़ते हुए क्रम में। तो दोस्तों यहाँ पे सही क्रम होगा सुकरात, प्लेटो, अरस्तु। सबसे पहले सुकरात हुए, फिर उनके शिष्य प्लेटो हुए, फिर प्लेटो के शिष्य अरस्तु हुए, ठीक है। सुकरात, प्लेटो, अरस्तु। सुकरात के शिष्य प्लेटो और प्लेटो के शिष्य अरस्तु, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अलेक्जेंडर किसके शिष्य थे? दोस्तों अलेक्जेंडर सिकंदर को बोला जाता था, तो सिकंदर किसका शिष्य था दोस्तों? अरस्तु का, ठीक है, अरस्तु का। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अरस्तु को दोस्तों एरिस्टोटल भी बोला जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फादर ऑफ हिस्ट्री किसे कहा जाता है? दोस्तों इतिहास का पिता जो है हेरोडोटस को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वेदव्यास के वेदों की तुलना यूनान के किस गुरु से की जाती है? तो दोस्तों वेदव्यास के वेदों की तुलना होमर से की जाती है, ठीक है, यूनान के होमर से की जाती है। होमर ने इलियड और ओडिसी नामक दो महाकाव्य लिखे हैं जिसकी तुलना वेदव्यास के वेदों से की जाती है, ये ध्यान में रखिएगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोम के निवासियों को क्या कहा जाता था? तो रोम के निवासियों को दोस्तों आर्टर पोस्ट बोला जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोम काल में कौन सा लेखक पाया गया? तो दोस्तों रोम काल में गेलन पाया गया, जो दर्शन शास्त्री तथा चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थी था और जो आहार तथा अभ्यास का हमारे स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है उस पर विशेष ध्यान दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोम काल में 18 साल के बाद के युवा को शारीरिक व मानसिक कौशल को तैयार किए जाने वाले स्थान को क्या कहा जाता था? तो उस स्थान को कैंपस मास्टर्स बोला जाता था। ठीक है, नेक्स्ट है कि रोम काल के दो बीसी में कौन सा खेल सबसे लोकप्रिय था? तो वह ब्रुस्टल ग्लेडिटोरियल कैंपस कैम्बर्स प्रसिद्ध था। एंड दोस्तों उत्तरार्ध रोम काल की हम बात करेंगे, पूर्वार्ध रोम काल से क्वेश्चन था। तो जैसे कि उत्तरार्ध रोम काल के व्यक्तियों को क्या कहा जाता था दोस्तों? तो उत्तरार्ध रोम काल के व्यक्तियों को हेनलिक पीपल बोला जाता था। क्या बोला जाता था? हेनलिक पीपल। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोम काल के लोगों को हेलेनिक पीपल क्यों कहा जाता था? क्योंकि यहाँ के लोग लड़कियों और औरतों की शिक्षा पर विशेष ध्यान देते थे, इसलिए बोला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तरार्ध रोम काल में कौन सा मेडिकल स्टूडेंट था जिसने एक्सरसाइज एंड डाइट के बारे में लोगों को बताया? तो कौन था दोस्तों? गेलन था। ठीक है, गेलन था जो दर्शन शास्त्री तथा चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थी था और उन्होंने ही आहार तथा अभ्यास का हमारे स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है इस पर विशेष ध्यान दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोम काल में प्राइमरी लेवल के विद्यालय को क्या कहा जाता था? तो इस काल में प्राइमरी लेवल के विद्यालय को स्कूल ऑफ लिटरेचर बोला जाता था। ठीक है, नेक्स्ट का क्वेश्चन है कि इस काल में सेकेंडरी लेवल के विद्यालय को क्या कहा जाता था रोम काल में? तो स्कूल ऑफ ग्रामेटिक्स बोला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोम काल में हायर लेवल के विद्यालय को क्या कहा जाता था? तो स्कूल ऑफ रेटर बोला जाता था। यानी कि प्राइमरी स्तर के विद्यालय को स्कूल ऑफ लिटरेचर, सेकेंडरी स्तर के विद्यालय को स्कूल ऑफ ग्रामेटिक्स और हायर लेवल के विद्यालय को स्कूल ऑफ रेटर कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोम काल में तलवार युद्ध कहाँ होता था? तो यह एम्फी थिएटर में होता था। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोलेजियम यानी थर्म फॉर बाथ कहाँ पाया जाता था? तो दोस्तों थर्म फॉर बाथ जो है उत्तरार्ध रोम काल में पाया जाता था, जो इसमें केवल रोम दिया है तो रोम ही सही होगा। अगर उत्तरार्ध पूर्वार्ध रोम काल देगा तो उत्तरार्ध रोम काल सही होगा। जैसा कि दोस्तों दो क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जैसा कि कीचड़ स्नान यानी मड बाथ कहाँ प्रचलित था, तो पूर्व एथेंस काल में। सीधे एथेंस देगा तो सीधे एथेंस सही होगा, पूर्व एथेंस काल उत्तर एथेंस काल देगा तो पूर्व एथेंस काल सही होगा। उसी प्रकार थर्म फॉर बाथ जो है उत्तरार्ध रोम काल में होता था।
हाँ।
सीधे रोम देगा तो रोम होगा, उत्तरार्ध पूर्वार्ध रोम काल देगा तो उत्तरार्ध रोम काल सही होगा। थर्म फॉर बाथ उत्तरार्ध रोम काल और कीचड़ स्नान मड बाथ जो है वह कहाँ पे है, पूर्व एथेंस काल में। ठीक, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इस काल में किस युद्ध के देवता की पूजा की जाती थी, यानी रोम काल में किस युद्ध के देवता की पूजा की जाती थी, तो मार्स देवता की पूजा की जाती थी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। इसमें हमने यूनान और रोम काल के बारे में जितने भी क्वेश्चंस एमसीक्यूज बन सकते थे उसको मैंने बताया, और यह सभी क्वेश्चंस किसी भी स्टेट के किसी भी कंपटीशन एग्जाम PhysicalEducation में आते हैं और इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आ सकता। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, और बने रहिए मेरे चैनल पे सिलेबस के अनुसार पढ़ने के लिए। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में जर्मनी, डेनमार्क, स्वीडन आदि के इतिहास से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।